दोस्तों, textile WAR के पार्ट वन की वीडियो में हमने बात किया कि किस तरह से textile की शुरुआत हुई भारत में। mehargarh जो आज की डेट में pakistan में है, वहां से कॉटन के सबसे पहले साक्ष्य मिलते हैं। उसके बाद हमने इंडस वैली सिविलाइजेशन के समय में बात किया। धीरे धीरे भारत के अलग अलग राजा आते गए और उस समय भारत की कॉटन industry बूस्ट होती गई, मजबूती देते गए सारे राजा। लेकिन उसके बाद जब भारत में विदेशी आक्रमण होने लगे, ईस्ट India कंपनी आई, उसके पहले वास्को डी गामा भारत आए, उसके बाद भारत में पतन होने लगा और अलग-अलग कंपनियां डच की, ब्रिटेन की और फ्रेंच की कंपनियों ने आके भारत को लूटना चालू कर दिया था। ये सब कुछ हमने बात किया पार्ट वन की वीडियो में। हमने मीर जाफर के भी बारे में बात किया कि किस तरह से उसने अंग्रेजों की मदद की कि वो भारत में आके अपना एकदम प्रभुत्व बना सके मुंबई में और बंगाल में। तो दोस्तों, इस पार्ट में अब हम आगे की जर्नी के बारे में बात करने जा रहे हैं, जहां पे भारत का इंडिपेंडेंस वॉर होने वाला है और किस तरह हम 2022 तक कॉटन और textile industry में होते हुए आए हैं। तो आइए दोस्तों, इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आपने पार्ट वन की वीडियो नहीं देखी है तो आप वो वीडियो जाके देख सकते हैं। दोस्तों, हमने पिछली वीडियो के एंड में बात किया था कि किस तरह से लैंकशायर में सबसे पहला कॉटन का मिल बनता है इंग्लैंड के अंदर। उसके बाद इंग्लैंड में प्रोडक्शन चालू हो जाता है और अभी तक भारत से सिर्फ पैसे लूट के अंग्रेज लेके जा रहे थे, लेकिन अब उन्होंने भारतीयों से टैक्सेस भी लेना चालू कर दिया था। अब यहां पे भारत की और ज्यादा बुरी स्थिति बनती जा रही थी। इसके बाद जो कैलिको एक्ट इंग्लैंड में पहले पास हुआ था कि कोई भी इंसान वहां का कॉटन के कपड़े नहीं पहन सकता है, उस एक्ट को 1774 में कैंसिल कर दिया गया और करीब 50 साल बाद यहां पे कॉटन के लोग कपड़े पहनना शुरू कर चुके थे। लेकिन अब वहां पे कपड़े मेड इन India के नहीं, मेड इन इंग्लैंड के मिलने शुरू हो गए थे, क्योंकि वो भारत से लेके जाते थे और वहां पे नाम बदल के बेचा करते थे। साल 1800 तक जो ईस्ट India कंपनी की अपनी प्राइवेट आर्मी थी वो 2.5 लाख से ज्यादा हो चुकी थी। मतलब जो ब्रिटेन की जो टोटल आर्मी थी उससे दो गुनी हो चुकी थी ईस्ट India कंपनी की आर्मी। दोस्तों, ब्रिटेन सबसे पहले जब भारत आया था तो वो कॉटन लेके जाता था, लेकिन अब उन्होंने अपनी इंडस्ट्रीज इतनी ज्यादा डेवलप कर ली थी कि अब वो कपड़े बना के वो भारत में लाके बेचने लगे और साल में करीब पैंसठ मिलियन यार्ड से ज्यादा कपड़े एक्सपोर्ट होके भारत आया करते थे इंग्लैंड से उस समय। लेकिन दोस्तों, सबसे पहली आशा की किरण बनती है कि साल 1818 में कलकत्ता में भारत में सबसे पहली कॉटन मिल की शुरुआत हुई। इसके बाद अंग्रेजों ने क्या किया कि वो भारत की कंपनियों को इतनी बुरी तरह से उन्होंने प्रभावित लेकिन किया था कि सब कुछ कॉटन का जो भारत में पैदावार होनी थी वो सब कुछ बंद हो गई थी। और अब भारत पूरे साल में करीब 1.3 बिलियन यार्ड 1850 तक इंपोर्ट करने लगा था इंग्लैंड से। ईस्ट India कंपनी पूरी तरह से चाहती थी कि भारत में कॉटन का जो पूरा प्रोडक्शन हो रहा है वो सब कुछ बंद हो जाए और लोग इंग्लैंड से आए हुए कपड़ों को ज्यादा खरीदें ताकि इंग्लैंड की इनकम और ज्यादा बढ़ती जाए। इसके लिए उन्होंने भारत के उन कॉटन जहां पे उगाए जाते थे वहां पे उन्होंने अफीम की खेती करवानी चालू कर दी। दोस्तों, इससे बुरा कोई देश के साथ कुछ कर ही नहीं सकता है जो कि ब्रिटेन भारत के साथ कर रहा था। इसको अगर हम दो सिंपल लाइनों में समझें तो पहले उन्होंने भारत से बहुत सारे पैसे लिए, इंग्लैंड में अपनी मिल सेटअप करी, वहां पे उन्होंने कॉटन का प्रोडक्शन करना चालू किया, भारत में उन्होंने कमजोर करना भारत को चालू किया और अब वो कपड़े बना के वो भारत वालों को ही बेच रहे थे। तो कुल ये नीति से ईस्ट India कंपनी चल रही थी। इस पूरे काम की वजह से जो ईस्ट India कंपनी चाहती थी वही हो रहा था। भारत के जो बुनकर थे वो पूरी तरह से दम तोड़ते जा रहे थे, क्योंकि कहीं पे खेती भी नहीं हो पा रही थी और कहीं पे कोई कपड़ा बिक भी नहीं रहा था, क्योंकि जो ब्रिटेन से कपड़े आ रहे थे वो इतने सस्ते हो रहे थे कि लोग वही लेके पहनना शुरू कर दे रहे थे। जहां भारत दुनिया का सबसे बड़ा कॉटन और textile का एक्सपोर्टर था, अब वो सबसे बड़ा इंपोर्टर बन चुका था दुनिया का। इसी को देखते हुए अठारह सौ तिरपन में कार्ल मार्क्स ने लिखा कि it was the British intruder who broke up the Indian handloom and destroyed the spinning wheel. इसका मतलब यह था कि पूरी तरह से ब्रिटेन ने भारत की जो textile industry थी उसको बर्बाद करके रख दिया। इसके बाद अठारह सौ चौवन में बॉम्बे में भारत की दूसरी बड़ी मिल एक चालू होती है, उसका नाम रहता है Bombay spinning and weaving mill. इसके बाद साल 1860 आते आते 2600 से ज्यादा textile की मिल ब्रिटेन में खुल चुकी थी और पूरे ब्रिटेन की वन फिफ्थ से ज्यादा लोग पूरी तरह से इस इंडस्ट्री पे डिपेंडेंट हो गए थे, डायरेक्टली या इनडायरेक्टली। बहुत सारे बच्चे इसी इंडस्ट्री में काम कर रहे थे ब्रिटेन के, और अब यहाँ पे ब्रिटेन को जरूरत हो रही थी रॉ कॉटन की, जिससे वो पूरी तरह से कपड़े बना सकें। ब्रिटेन को यहाँ पे सस्ते में रॉ कॉटन चाहिए था, तो उन्होंने दुनिया में देखना चालू किया कि कहाँ पे हम ज्यादा से ज्यादा सस्ता कर सकते हैं। अमेरिका में करीब 30 लाख से ज्यादा लोगों को बंधक बना के उनसे रॉ कॉटन प्रोड्यूस करवाया जाता था और उसके बाद वो ब्रिटेन जाया करता था और वहां से जब कपड़े बनते थे तो वो भारत में आके बिका करते थे। तो कुल ये मिला के प्लान हुआ करता था, जिस वजह से पूरी तरह से ब्रिटेन प्रॉस्परस होता जा रहा था और भारत पूरी तरह से गरीब होता जा रहा था। ब्रिटेन अपनी प्रोडक्शन का टोटल 25% से ज्यादा एक्सपोर्ट वो भारत में किया करता था। लेकिन दोस्तों ये सब कुछ खत्म होने वाला था और ये दिन था 4 मार्च 1861। इसी दिन अब्राहम लिंकन ने राष्ट्रपति की शपथ ली। अब्राहम लिंकन स्लेवरी के पूरी तरह से खिलाफ थे। वो चाहते थे कि लोग अपने दम पे काम करना सीखें और वो अमेरिका को बहुत आगे ले जाना चाहते थे। जितने लोग स्लेव को चलाया करते थे वो अमीर हो रहे थे और ब्रिटेन के लोग अमीर हो रहे थे। तो इन सब लोगों ने मिलके पूरी तरह से प्रोटेस्ट करना चालू कर दिया अमेरिका में और अब पूरे अमेरिका में सिविल वॉर होनी चालू हो गई थी। अमेरिका में शुरू हुए सिविल वॉर से जो ब्रिटेन में सप्लाई होती थी वो पूरी तरह से बाधित हो गई और अब ब्रिटेन को जो पूरी सप्लाई की जरूरत थी उनको अब भारत की तरफ मुंह देखना पड़ा और रातों रात जो भारत की मिल्स थी वो जिंदा हो गई थी, क्योंकि अब इतनी ज्यादा भारत में डिमांड पैदा हो गई ब्रिटेन के लिए कि रातों रात 90% से ज्यादा कॉटन के जो प्राइस थे वो बढ़ चुके थे भारत में और मुंबई से करीब 80% से ज्यादा रॉ कॉटन अब ब्रिटेन जाने लगा था। रातों रात रियल एस्टेट कंपनीज के शेयर ऊपर जा रहे थे और बैक ब्ले रिकम्बिनेशन नाम की एक कंपनी थी जिनके जो शेयर का प्राइस था वो 5000 से 50,000 तक रातों रात पहुंचने लगा था, क्योंकि भारत में कॉटन की डिमांड अब दुनिया में सबसे ज्यादा हो गई थी। वही भारत जिसमें जहां पे सूखा पड़ा था, गरीबी में लोग मर रहे थे, वहां पे डिमांड पैदा हो गई थी। लेकिन दोस्तों ये ज्यादा दिन तक नहीं रहा, क्योंकि एक बहुत बड़ी खबर आती है, वो ये थी कि 9 अप्रैल 1965 को अमेरिका में सिविल वॉर खत्म हो गई।
और वही कॉटन जिसके प्राइस करीब 90 परसेंट तक बढ़ गए थे, वो रातों रात 50 परसेंट गिर भी गए। और बे ब्लैक रिक्लेमेशन नाम की कंपनी के जो शेयर थे उसमें करीब 97 परसेंट तक गिरावट आ गई, क्योंकि अब अमेरिका में सिविल वॉर खत्म हो चुका था तो ब्रिटेन को जो सप्लाई चाहिए थी वो अमेरिका से पूरी हो जाती, तो उनको भारत अब नहीं आना पड़ता। और साल 1800 के अंत तक भारत की जो जीडीपी थी वो गिर के दो परसेंट तक हो चुकी थी। पूरे भारत में मातम छाया हुआ था, क्योंकि किसी के पास खाने के अब पैसे भी नहीं बच रहे थे, क्योंकि कोई प्रोडक्शन नहीं था, हर जगह अफीम की खेती हो रही थी और भारत पूरी तरह से बर्बाद हो रहा था। भारत का फ्यूचर बहुत ही ज़्यादा खतरे में था, किसी को कुछ नहीं समझ में आ रहा था। लेकिन दोस्तों, एक नई सुबह अभी होनी बाकी थी। ब्रिटेन का बिजनेस लगातार बढ़ता जा रहा था, क्योंकि वो जितने कपड़े बना रहे थे वो सब भारत आते थे और भारत में वो सस्ते दामों पे कपड़े बेचते थे, जिससे भारतीय सब पहना करते थे। और करीब भारत में दो तिहाई से ज्यादा जनसंख्या ब्रिटेन के बनाए हुए कपड़े पहन रही थी। ब्रिटेन जहां कहीं 25 परसेंट तक भारत में एक्सपोर्ट करता था, वो एक्सपोर्ट बढ़ के करीब 45 परसेंट से ज्यादा उन्होंने कर दिया। लेकिन दोस्तों, ये सब कुछ खत्म होने वाला था, क्योंकि 1913 से ही वर्ल्ड वॉर वन की शुरुआत होती है और ब्रिटेन से भारत आने वाले वो जो कपड़े थे वो सब बाधित हो जाते हैं। और उसी समय भारत में बहुत सारे क्रांतिकारी जिंदा हो गए थे। लाला लाजपत राय और बाल गंगाधर तिलक जैसे लोगों ने मिलकर भारत में एक सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट शुरू कर दिया था। इसके बाद आता है 31 जुलाई 1921। ये संडे की शाम थी और यहाँ पे एल्फिंस्टोन कंपाउंड के अंदर एक इंसान थे जो भारत के आज़ादी के मूवमेंट के सबसे बड़े चेहरे बनने वाले थे। इनका नाम था मोहनदास करमचंद गांधी जी, और जिनको हम महात्मा गांधी के भी नाम से जानते हैं। इन्होंने सबसे पहले कुछ अंग्रेजों के बनाए हुए कपड़ों को लिया और उसमें जला दिया उसको। इसके बाद ये बात पूरे भारत में धीरे-धीरे फैलने लगी और स्वदेशी मूवमेंट पूरे भारत में शुरू हो चुका था। पूरे भारत में गांव, शहर और बड़े-बड़े स्टेट्स में हर जगह लोग कपड़ों को लेकर जलाना शुरू कर दिए थे जो ब्रिटिशर्स बनाया करते थे। इस स्वदेशी मूवमेंट ने भारत में एक नई जान फूंक दी थी और भारत में अचानक से खादी के कपड़ों की डिमांड बढ़ गई और ये डिमांड करीब 75 प्रतिशत तक बढ़ गई, जिसमें करीब दस हजार से ज्यादा बुनकरों को नौकरी मिली और एक लाख से ज्यादा कारीगर को भी जॉब मिली, जिस वजह से भारत में डिमांड भी बढ़ रही थी और भारत अब इकोनॉमिकली भी थोड़ा-थोड़ा मजबूत होता जा रहा था। इस आजादी की लड़ाई में चरखा सबसे बड़ा सिंबल बना और जो ब्रिटेन से भारत में कपड़े आ रहे थे उनकी डिमांड 75 प्रतिशत तक गिर गई थी। और भारत में लोकल डिमांड्स लगातार बढ़ती जा रही थी, पावर लूम्स खुलते जा रहे थे और भारत ने करीब प्रोडक्शन अपना 2.4 बिलियन यार्ड्स तक पहुंचा दिया। इसके कुछ ही साल बाद वर्ल्ड वॉर टू शुरू होता है और जो ब्रिटेन से आने वाले थोड़े बहुत चीज थे उसमें और ज्यादा बाधा हो जाती है। अब ब्रिटेन की इकोनॉमी लगातार गिरती जा रही थी, वहां पे 700 से ज्यादा मिल्स बंद हो चुकी थी, जिस वजह से वहां के बुनकरों को दिक्कत आ रही थी, क्योंकि भारत अब अपना खुद का सप्लाई भी कर रहा था, खुद का डिमांड भी पूरा कर रहा था। और 1945 तक भारत में करीब 400 से ज्यादा मिल्स खुल चुके थे और करीब 5 लाख से ज्यादा लोगों को रोजगार मिल चुका था।
और फाइनली वो दिन आता है 1947 का 15 अगस्त, जब भारत आजाद हो जाता है। अब भारत अपनी इंडिपेंडेंस में था, लेकिन दोस्तों अब यहाँ पे अगर हम सिल्क और textile की बात करें तो वो दो हिस्सों में डिवाइड होने वाला था, क्योंकि आधा सिल्क और textile pakistan में जाने वाला था, आधा भारत में आने वाला था। तो अगली वीडियो में हम ये सब कुछ के बारे में बात करेंगे कि क्या भारत को मिला, क्या pakistan को मिला, क्योंकि एग्रीकल्चर के बाद जो सबसे बड़ा कोई एक स्कोप है भारत में जिसमें सबसे ज्यादा रोजगार पैदा होता है वो ये textile industry है। इसके बाद हम बात करेंगे किस तरह से नई-नई भारत में कंपनियां आई, विमल, रेमंड्स और वर्धमान जैसी अलग-अलग कंपनियां आई और वो किस तरह से आज ई कॉमर्स चेन बन चुका है। हम 2022 में भी सब कुछ बात करेंगे अगली वीडियो के अंदर। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लग रही है तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं, आप कमेंट ऑप्शन में लिख के बताइए कि आपको ये पूरी सीरीज कैसी लग रही है, और अगर आपको नेक्स्ट पार्ट 3 चाहिए तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं।